जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं इंडेक्स की Option Buying की हेजिंग स्ट्रेटजी, यानी कि bank Nifty, Nifty, fin Nifty, Sensex, किसी भी इंडेक्स के अंदर आप एक प्रॉफिटेबल हेजिंग कैसे कर सकते हो। दोस्तों आज तक आपने कई बार हेजिंग की होगी, यानी कि कॉल पुट एक साथ बाय किया होगा और ज्यादातर लोगों को ज्यादातर बार दोनों साइड लॉस हुआ होगा। और ऐसे समय में ना लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, यार मैंने तो दोनों कॉल भी बाय किया था, पुट भी बाय किया था, मार्केट ने मोमेंटम भी किया है, फिर भी मेरे को दोनों साइड लॉस हो गया, ये क्या फंडा है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपका ये फंडा क्लियर होने वाला है। और मैं सच बोल रहा हूं दोस्तों, ये वीडियो देखने के बाद, ये सेटअप देखने के बाद ना आपके होश उड़ जाएंगे। मतलब आप ना हाथ मलोगे अपने, यार इतने दिन तक इतनी छोटी सी बात को हमने फॉलो नहीं किया, इतने छोटे से सेटअप को हमने फॉलो नहीं किया जिसमें हम हेजिंग को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। ये जो दोनों साइड हमको लॉस हो रहा है इसको हम प्रॉफिट में बदल सकते थे अगर हमको ये पता होता तो। और ये वीडियो दोस्तों आपको कहीं नहीं मिलेगी, ऐसी वीडियो आप पूरा यूट्यूब छान मार के देख लेना, किसी का पेड कोर्स ज्वाइन करके देख लेना, वहां पे भी नहीं मिलने वाली, क्योंकि ये मेरा पर्सनल बैक टेस्ट किया हुआ सेटअप है। और इस स्ट्रेटेजी की दोस्तों आपको एक्यूरेसी मिलेगी 85 से 90% के बीच में इस हेजिंग सेटअप की। और मेरे सभी पुराने फॉलोअर्स को दोस्तों पता है मैं बहुत कम सेटअप लेके आता हूं, लेकिन जैसे कि नोटिस वाला था, इनसाइड कैंडल वाला था, बॉक्स स्ट्रेटेजी, बहुत कम सेटअप लेके आता हूं, लेकिन सबका सब बैक टेस्ट किया हुआ होता है। भले ही ज़्यादा दिनों में एक सेटअप लेके आऊं, लेकिन उससे एक आम जो ट्रेडर होता है वो भी आराम से सीख के प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकता है। ठीक है, यानी कि कहने का मतलब दोस्तों मैं वीडियो में कोई फालतू की बात नहीं बोलता हूं कि मतलब कुछ भी बोल के चला गया, मेरी बातों का कोई लॉजिक ही नहीं है, इनलॉजिकल बातें हैं, ना सिर है ना पैर है, किसी को समझ में नहीं आया, ऐसा मैं कुछ भी नहीं बोल के जाता हूं, बल्कि मेरी मैं आपको प्रूफ के साथ सिखाने की कोशिश करता हूं कि ये देखिए ये लॉजिक है इस स्ट्रेटजी का काम करने का, ताकि सबका माइंड एकदम से क्लियर हो जाए। तो ये वीडियो भी दोस्तों ऐसे ही होने वाली है, तो वीडियो को दोस्तों एंड तक देखना। मुझे कोई जल्दबाजी नहीं मची है, कोई खाई नहीं मची है कि मैं फटाफट वीडियो बना दूंगा, छोटी वीडियो बनाऊंगा तो ज़्यादा व्यूज आएंगे यूट्यूब पे, नहीं। 300 लोग भी दोस्तों, 200-300 लोग भी अगर इस वीडियो से सीख के कुछ हासिल करते हैं तो मैं अपनी मेहनत को सफल मानूंगा। तो दोस्तों पेन कॉपी लेके बैठिएगा, बिल्कुल रिलैक्स माइंड होके बैठिएगा, बड़ी आसान भाषा में एक एक चीज को हम बड़ी बारीकी से सीखेंगे, कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, फटाक से आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो बिना देरी किए दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में दोस्तों हम क्या-क्या सीखने वाले हैं पहले मैं ये क्लियर कर देता हूं। इस वीडियो में दोस्तों हम सीखेंगे हेजिंग क्या है, कितने प्रकार की होती है, हेजिंग कब की जाती है, सही समय क्या है हेजिंग करने का, कौन सी स्ट्राइक प्राइस लें, कितना टारगेट लगाएं, कितना स्टॉप लॉस लगाएं, और आज तक आपने ऐसी क्या गलती की थी कि जिसकी वजह से आपको दोनों साइड लॉस हुआ है। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक बार गलती पकड़ लोगे ना ट्रेडिंग में, कोई भी ट्रेडर अगर अपनी गलती पकड़ लेता है ना तो ऑटोमेटिक वो प्रॉफिट में आ जाता है, क्योंकि जो गलती वो बार बार कर रहा था वो उसको पकड़ में आ गई। तो वो गलती आपको जब पता चलेगी ना तो आपके <laughs> होश उड़ने वाले हैं भाई, जबरदस्त वीडियो होने वाली है, तो चलिए शुरू करते हैं। थोड़ा मोटा चार्ट भी पढ़ना बताऊंगा दोस्तों, मतलब चार्ट को देख के भी आप हेजिंग कर सकते हो, वो भी हम वीडियो में ऐड कर देंगे, यानी कि चार्ट ट्रेडिंग हमको कैसे करनी है। तो सबसे पहला पॉइंट दोस्तों हम डिस्कस करते हैं, हेजिंग क्या होती है और हेजिंग क्यों लाई गई थी। सबसे पहले ये बात डिस्कस करते हैं। हेजिंग का मतलब है दोस्तों, देखिए हेजिंग कई प्रकार की होती है, इंडेक्स में भी होती है, स्टॉक के अंदर भी होती है और फ्यूचर के अंदर भी होती है। यानी कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो फ्यूचर के अंदर हेजिंग करते हैं, फ्यूचर बाय कर लिया अगर उनको लगता है ऊपर जाएगा, और उसके साथ एक पुट बाय कर लिया, अगर वो गलत हो जाए तो पुट में उनको प्रॉफिट हो जाए, यानी कि लॉस जो है वो मिनिमाइज हो जाए। तो कई तरह की हेजिंग होती है। हम यहाँ पर सीखने वाले हैं Option Buying की हेजिंग, यानी कि कॉल और पुट एक साथ परफेक्ट समय पे कैसे बाय करें और कौन सा सेटअप लगा के बाय करें, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों, हेजिंग कई प्रकार की होती है, तो बात हो गई। अब बात आती है हेजिंग क्यों लाई गई थी, हेजिंग का मतलब क्या है। हेजिंग का दोस्तों असल में मतलब है, इसका दूसरा जो नाम है वो है दोस्तों इंश्योरेंस। इंश्योरेंस आप समझते हो, इंश्योरेंस होता है दोस्तों अपने लॉस को मिनिमाइज करना। देखिए मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूं। मान लीजिए कोई बहुत बड़ा ट्रेडर है, बहुत बड़ा, बहुत ज़्यादा पैसा है किसी के पास, और एफ एन ओ लिस्टेड जितने भी स्टॉक होते हैं उनके अंदर भी दोस्तों हेजिंग होती है। मान लीजिए कोई बहुत बड़ा ट्रेडर है, उसने रिलायंस के स्टॉक बाय किए और एक करोड़ रुपए के उसने रिलायंस के स्टॉक बाय किए। अब आप एक बात बताइए, उन, उसने एक करोड़ रुपए के रिलायंस के स्टॉक बाय किए तो यार रिस्क तो है ना, कितना ज़्यादा रिस्क लिया क्योंकि वो नेक्ड बैठा है। तो एक करोड़ रुपए की उसने पूंजी लगाई है, इसकी आवाज में वो क्या करेगा, एक इंश्योरेंस करेगा। और इंश्योरेंस कैसे करेगा, हेजिंग लेके करेगा। यानी कि उसको लगता है रिलायंस ऊपर जाएगा और उसने एक करोड़ रुपए डाल दिए, तो वो क्या करेगा, रिलायंस का या तो एक पुट बाय कर लेगा, कुछ लोट पुट के बाय कर लेगा, या फिर कॉल को शॉर्ट मार देगा, यानी कि उसकी हेजिंग हो गई। अगर उसका दाव उल्टा पड़ गया, मान लीजिए रिलायंस उल्टा नीचे आने लगा, तो जो उसका लॉस होगा वो मिनिमाइज हो जाएगा, वो कम लॉस होगा उसको। यानी कि हेजिंग केवल इंश्योरेंस पर्पज के लिए दोस्तों लाई गई है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने आजकल इसका आपको पता है एक धंधा टाइप बना दिया, सभी करते हैं क्योंकि इसमें पैसा कम, खासकर Option Buying में हेजिंग करते हैं दोस्तों, क्योंकि इसमें पैसा कम लगता है, कम पैसे में काम चल जाता है। और कोरोना के बाद आपको पता कितने ज़्यादा ऑप्शन ट्रेडर हो गए, नाइन्टी परसेंट लॉस करते हैं। तो उसको हम कैसे कम कर सकते हैं और कैसे परफेक्ट सेटअप हम लगाएंगे, वो सब हम इस वीडियो में सीखने वाले। तो दोस्तों हेजिंग क्या है समझ में आ गया, ठीक है, कितने प्रकार की होती है वो समझ में आ गया। अब बात आती है हेजिंग करने का सही समय क्या है, हेजिंग कब की जाती है। तो हम जहां पे Option Buying की बात करें तो हम इसको Option Buying के नजरिए से ही समझेंगे। देखिए दोस्तों, हेजिंग ऑप्शन को एक कॉन्सेप्ट आपको समझना पड़ेगा पहले। कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है दोस्तों, देखिए ध्यान से सुनिएगा बात को।
ये फिन निफ़्टी है, फिन निफ़्टी का ऑप्शन चेन है। आपको दोस्तों कॉन्सेप्ट क्या समझना है कि जो ये आप मान लीजिए आपने 19,850 का एक कॉल बाय कर लिया पैंतालीस हजार, पैंतालीस रुपए देके। अब आप समझिए, आपको कॉन्सेप्ट क्या समझना है कि ये जो 45 रुपए हैं ये ज़्यादा कब होंगे। देखिए एक तो सिंपल सी बात है, कोई कॉल कब बाय करता है जब उसको लगता है कि मार्केट ऊपर जाएगा, कोई पुट कब बाय करता है जब उसको लगता है कि मार्केट नीचे जाएगा। तो कितना जब मार्केट नीचे जाएगा उसका कितना आपका प्रीमियम बढ़ेगा, ये कॉन्सेप्ट दोस्तों आपको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है सेटअप सीखने से पहले। यानी कि 19,850 पे आपने छियालीस रुपये पैंतालीस रुपए देके एक ऑप्शन बाय किया है, तो अगर मार्केट उन्नीस हज़ार नौ सौ, उन्नीस हज़ार नौ सौ पचास पहुंच गई तो आपका प्रीमियम कितना बढ़ जाएगा और ये कैसे बढ़ता है, ये कॉन्सेप्ट सीखना जरूरी है। तो एक सिंपल सा एग्जांपल देके मैं आपको ये कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए एटीएम ओटीएम का तो मेरे ख्याल से जितने भी ऑप्शन ट्रेडर हैं सभी को पता होगा, फिर भी मैं बता देता हूं एक बार मोटा मोटा। एटीएम का मतलब होता है दोस्तों at the money, at the money का मतलब होता है जो चल रहा है, ठीक है। ओटीएम का मतलब होता है आउट द मनी, यानी कि जो अभी झूठ है, अभी सच नहीं हुआ है। और आईटीएम का दोस्तों मतलब है इन द मनी, यानी कि जो बात सच हो चुकी है, पहले ही सच हो चुकी है। ये होते हैं दोस्तों तीन तरह की इंपॉर्टेंट स्ट्राइक प्राइस, इनको हम बारीकी से किसी दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ऑप्शन ग्रीक्स की वजह से दोस्तों जो ये प्रीमियम है ये ऊपर नीचे होते हैं। अब बहुत सारे ऑप्शन ग्रीक्स हैं दोस्तों, लेकिन ज्यादा हम डिस्कस नहीं करेंगे। अगर आप बोलोगे तो उसको भी हम किसी दूसरी वीडियो में पूरी ऑप्शन ग्रीक्स को कवर कर देंगे, अगर आप कॉमेंट करोगे तो। फिलहाल ऑप्शन ग्रीक्स में से दो पॉइंट समझने दोस्तों हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है, जो हेजिंग के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। और वो दो पॉइंट दोस्तों क्या है, पहला पॉइंट लिख लीजिए। पहला पॉइंट है दोस्तों थीटा, ठीक है। पहला पॉइंट है थीटा, जिसको हम टाइम डीके बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? टाइम डीके बोल देते हैं। ये क्या होता है दोस्तों, ये होता है ऑप्शन जो बायर होता है उसके लिए बहुत खतरनाक होता है। आप बस इतना समझिए फिलहाल, ऑप्शन बायर के लिए जो थीटा है वो बहुत ज्यादा खतरनाक है, ठीक है, हमारे लिए नुकसानदायक है, ये हमारे फेवर में नहीं होता है। दूसरी चीज होती है दोस्तों इंट्रिंसिक वैल्यू, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम आईवी बोल देते हैं। ये दोस्तों क्या होती है, ये ऑप्शन बायर के फायदे के लिए होती है, यानी कि हेजिंग में हमको इसको सबसे ज्यादा कैच करना है, इससे सबसे ज्यादा हमको बचाव रखना है, इससे हमको यानी कि थीटा से हमको बच के रहना है। और ऑप्शन के प्रीमियम भी दोस्तों इसी की वजह से घटते और बढ़ते हैं। तो अब हम इसको बारी-बारी से समझते हैं। पहले थीटा को समझेंगे, फिर हम आईवी को समझेंगे और फिर हम एक साथ इनको जोड़ेंगे, फिर आपके सामने एक सेटअप तैयार हो जाएगा जिसकी एक्यूरेसी दोस्तों बहुत ज्यादा, मैंने बहुत बार इसका बैक टेस्ट किया हुआ, प्रूफ के साथ मैं आपको सिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों हम थीटा को समझते हैं। थीटा क्या है, देखिए मान लीजिए दोस्तों निफ़्टी, निफ़्टी चल रही है 19,500 के ऊपर। ध्यान से सुनिएगा बात को, 19,500 पे निफ़्टी चल रही है, करंट मार्केट प्राइस है निफ़्टी का। अब ऐसे में क्या होगा दोस्तों, मान लीजिए आपने निफ़्टी का उन्नीस हजार छह सौ का एक कॉल ऑप्शन पचास रुपए दे के बाय किया, ठीक है। सबसे पहली बात यहां पे क्या देखने की आती है दोस्तों, वो आती है आप 19,600 का सीई ले रहे हो, लेकिन निफ़्टी कहां पे चल रही है, 19,500 पे चल रही है, ठीक है। तो ये कौन सी स्ट्राइक प्राइस है? ये ओटीएम स्ट्राइक प्राइस है। कैसे पहचान हुई ओटीएम है? क्योंकि ये बात अभी सच नहीं हुई है, ये बात अभी झूठ है, अभी निफ़्टी गई नहीं है 19,600 पे, तो ये ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस है। तो नोट कर लीजिए पेन कॉपी में दोस्तों, आशा करता हूं सभी पेन कॉपी लेके बैठे होंगे और बिल्कुल आराम से वीडियो को देखिएगा, एक एक पॉइंट को नोट कीजिएगा, चाहे वीडियो दोबारा से देख लेना, ठीक है। तो ओटीएम की जो स्ट्राइक प्राइस है उसमें जो नोट करने की बात है वो नोट कीजिए। ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस जितनी भी होती है दोस्तों, और जिस, जिस जो उसका प्रीमियम होता है, जैसे कि ये पचास रुपए, ये केवल थीटा होता है, ये केवल टाइम डीके होता है। बात समझ रहे हो? ये खत्म होता है, ये डेली खत्म होगा। जो थीटा होता है ना दोस्तों, जो टाइम डीके होता है वो डेली खत्म होता जाएगा भाई, और एक्सपायरी वाले दिन वो जीरो हो जाएगा। और ज्यादातर दोस्तों जितने भी हेजिंग करते हैं, जितने भी ट्रेडर जो हैं हेजिंग करते हैं, वो इस थीटा के साथ हेजिंग करते हैं। अभी आपको ना धीरे धीरे आपकी आंखें खुलना शुरू हो जाएंगी, इससे बचा कैसे जाए वो भी मैं बताऊंगा, चार्ट पढ़ना भी मैं बताऊंगा। पहले आप ध्यान से समझिएगा, ओटीएम की जितनी भी स्ट्राइक प्राइस होती हैं उसमें जो आप वैल्यू दे रहे हो, जो प्रीमियम दे रहे हो, वो केवल केवल थीटा होता है और एक्सपायरी वाले दिन वो कम हो, मतलब जीरो हो जाता है। अब ये जीरो होने का दोस्तों एक तरीका है, और वो तरीका क्या है अब वो समझिएगा ध्यान से। पहला पॉइंट आपने क्या लिखा, ये ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस है, और ओटीएम में जो प्रीमियम आप दे रहे हो ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस का, वो केवल और केवल टाइम वैल्यू होती है, वो केवल और केवल थीटा होता है, और थीटा हमेशा जीरो हो जाता है एक्सपायरी वाले दिन, ठीक है। और कैसे जीरो होता है उसका एक चरणबद्ध तरीका होता है दोस्तों। और कितना हर रोज कितना जीरो कितना कटेगा, मान लीजिए पचास रुपए में से हर रोज कितने थीटा के कट जाएंगे, दस रुपए कटेंगे, पांच रुपए कटेंगे, वो कहां पे देखें वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले एक चरणबद्ध इसका तरीका सुनिएगा, ये जीरो होता कैसे है। मान लीजिए दोस्तों आज मंडे है, मंडे के दिन ये पचास रुपए है, मंडे के दिन शाम होते होते ये कितना रह जाएगा, बयालीस रुपए रह जाएगा। फिर आ गया दोस्तों ट्यूसडे, ठीक है, यानी कि फिर आ गया मंगलवार। मंगलवार को शाम होते होते ये कितना हो जाएगा, बयालीस रुपए में से घट के ये रह जाएगा तैंतीस रुपए, बत्तीस रुपए, कितना कम होगा वो एक वेबसाइट पे सेंसेबल पे हम चेक कर सकते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा, ये तैंतीस रुपए रह जाएगा, ठीक। मंगलवार के बाद आता है दोस्तों बुधवार, ठीक है, और बुधवार के दिन ये कितना हो जाएगा, बाईस रुपए, तेईस रुपए या फिर बीस रुपए, इतना हो जाएगा। फिर आता है दोस्तों बृहस्पतिवार, बृहस्पतिवार के दिन ये कितना रह जाएगा, दस रुपए के आसपास रह जाएगा। और दस रुपए के आसपास जो रहा है वो प्रीमियम भी शाम होते होते जीरो हो जाएगा। यानी कि टाइम डिके जो है दोस्तों वो हर रोज, हर घंटे, हर मिनट कम होता जाता है। और ज्यादातर जितने भी ऑप्शन ट्रेडर जो हेजिंग करते हैं वो इस टाइम डिके के साथ हेजिंग करते हैं, उनको पता ही नहीं है कि ये तो जीरो होने वाला है।
ठीक है। और जितनी एक्सपायरी दोस्तों नजदीक जाती आती जाएगी, जितनी एक्सपायरी नजदीक आती जाएगी, ये दुगनी स्पीड से कम होता जाएगा। अब मैं आपको ना एक और एग्जांपल देता हूं। आपने बहुत सारे लोगों ने दोस्तों ऐसा किया होगा कि मान लीजिए सोमवार के दिन आपने क्या किया, 19,500 पे निफ़्टी चल रही है और आपने 19,600 का कॉल ऑप्शन बाय कर लिया पचास रुपये में, और अब मार्केट बंद हो गई 19,500 के आसपास। अगले दिन भले ही मार्केट 19,510 पे खुले, लेकिन जो ये पचास रुपए का प्रीमियम है ना, ये आपको चालीस रुपए हुआ मिलेगा। आप देखोगे यार मार्केट तो वहीं पर है, ये चालीस रुपए दस रुपए मेरे कहाँ गए? ये दस रुपए दोस्तों ऑप्शन सेलर की जेब में गए, यानी कि जो थीटा होता है वो ऑप्शन सेलर की जेब में जाता है और ये डेली कम होता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ ऑप्शन चैन में, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये दोस्तों फिन निफ़्टी का है, मैं निफ़्टी का भी दिखा देता हूं आपको। फिन निफ़्टी का इसलिए ऑन किया हुआ था तो क्योंकि परसों की फिन निफ़्टी की एक्सपायरी, तो इसमें आपको अच्छे से समझ में आएगा। अब आपको दिखेगा 19,600 पे मान लीजिए निफ़्टी चल रही है, मान क्या लीजिए भाई चल ही रही है। अब देखिए 19,650 क्या है दोस्तों, एक ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस है। इस पे देखिए कितना रेट चल रहा है, अट्ठासी रुपए नब्बे पैसे। टाइम वैल्यू देखिए आप कितनी है, अट्ठासी रुपए नब्बे पैसे। अब बताइए भाई ये अट्ठासी रुपए नब्बे पैसे तो जब निफ़्टी की एक्सपायरी आएगी ना बृहस्पतिवार को, ये हर रोज कम होगा। और हर रोज कितना कम होगा, ये है दोस्तों थीटा, और हर रोज ये इतना कम होगा। आज तो ये आठ रुपए कम होगा, कल ये दस रुपए कम होना शुरू हो जाएगा, परसों ये पंद्रह रुपए कम होना शुरू हो जाएगा। यानी कि जैसे जैसे एक्सपायरी आएगी, जितने भी ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस हैं वो सारी जीरो हो जाएंगी एक्सपायरी वाले दिन शाम होते होते। ये दोस्तों होता है थीटा। तो थीटा सबको समझ में आ गया, थीटा क्या होता है। दूसरी क्या चीज दोस्तों मैंने आपको बताई थी, वो बताई थी मैंने इंट्रिंसिक वैल्यू यानी कि आईवी। ये दोस्तों ऑप्शन के फेवर में होती है, ये ऑप्शन के काम की चीज होती है। अब आईवी को समझिए ध्यान से, मैं केवल दो पॉइंट आपको ऑप्शन ग्रीक से निकाल के बता रहा हूं। इसमें डेल्टा भी होता है, गामा भी होता है, वो जब बाद की बातें, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है जिनके साथ हमको हेजिंग करनी है वो ये दोस्तों दो ही चीजें हैं। तो ये थीटा आपने समझ लिया क्या होता है। थीटा दोस्तों केवल टाइम वैल्यू होता है। अब समझिए दोस्तों इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होती है। मान लीजिए वही हम एग्जांपल लेते हैं, निफ़्टी का जो रेट चल रहा है 19,500 पे चल रहा है, ये है इसका करंट मार्केट प्राइस, ठीक है। अब हम जाते हैं 19,400 पे। 19,400 पे मान लीजिए हम निफ़्टी का 19,400 का कॉल ऑप्शन बाय करते हैं। निफ़्टी 19,400 का सीई कितने का मिल रहा है आपको? ये मिल रहा है दोस्तों आपको एक सौ पचास रुपए का, ठीक है। अब सुनिएगा ध्यान से, बात को समझिएगा। अब देखिए निफ़्टी के अंदर ये कौन सी स्ट्राइक प्राइस है? ये है आईटीएम, ठीक है, आईटीएम है। अब आईटीएम में एक बात और लिख लीजिए पेन कॉपी में, इंट्रिंसिक वैल्यू जो होती है वो केवल इन द मनी की स्ट्राइक प्राइस में मिलती है, और जो एट द मनी की स्ट्राइक प्राइस होती है जब वो इन द मनी आती है तो उसमें वो बनना शुरू हो जाती है। बहुत सारे नए लोगों को दोस्तों ये समझ में नहीं आएगा, लेकिन धीरे धीरे जैसे ही हम स्ट्रेटजी तक जाएंगे ये सब आपका क्लियर हो जाएगा। स्ट्रेटजी बड़ी नहीं है, स्ट्रेटजी केवल एक मिनट की है, उससे पहले आपको ये जरूरी है ये दो चीजें समझना, वरना स्ट्रेटजी आपको समझ में नहीं आएगी। तो नए लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, वो दोबारा से वीडियो को सुन लीजिएगा। तो जो इंट्रिंसिक वैल्यू जो होती है दोस्तों वो केवल इन द मनी की स्ट्राइक प्राइस में होती है, और ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस में इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती, उसमें केवल थीटा होता है। एट द मनी की जो स्ट्राइक प्राइस जैसे ही इन द मनी होती है उसमें इंट्रिंसिक वैल्यू ऐड होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो अब सुनिएगा ध्यान से, 19,400 की जो स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शन है वो 150 रुपए का है, राइट। अब 150 रुपए में दोस्तों इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी है ये हम कैसे पता करें? ये पता करना है दोस्तों मार्केट वहां से कहां गई हुई है, मतलब कितना बढ़ी हुई है मार्केट से, हम कितना इन द मनी है वो हमको पता करना है। कितना इन द मनी है भाई? 100 पॉइंट इन द मनी है। अगर आप 100 पॉइंट इन द मनी हो मार्केट से, तो जो ये 100 रुपए हैं इसके अंदर, ये क्या है आपकी 100 रुपए इंट्रिंसिक वैल्यू है। और बाकी के 50 रुपए दोस्तों क्या है बताओ एक बार फटाफट कमेंट करके, बाकी के 50 रुपए क्या है? हाँ, बाकी के 50 रुपए हैं टाइम वैल्यू, यानी कि थीटा। अब सुनिएगा ध्यान से, मार्केट अगर 19,500 के आसपास चलती रही चलती रही चलती रही तो एक्सपायरी वाले दिन वैसे भी आपके ये 100 रुपए ही रह जाने हैं, क्योंकि 50 रुपए कहाँ गए? ऑप्शन सेलर की जेब में गई, वो तो थीटा है, वो तो कटेगा ही कटेगा। केवल 100 रुपए आपके बचेंगे। और ये 100 रुपए किस चीज के बचेंगे दोस्तों? केवल इंट्रिंसिक वैल्यू के बचेंगे। मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, थोड़ा सा नजदीक का देते हैं। इन द मनी की स्ट्राइक प्राइस में केवल इंट्रिंसिक वैल्यू होती है, ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस में इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती है, केवल टाइम वैल्यू होती है। तो निफ़्टी मान लीजिए चल रही है 19,500 पे, निफ़्टी का क्या है ये करंट मार्केट प्राइस है, ठीक है। और हमने क्या किया, निफ़्टी का 19,450 का कॉल ऑप्शन हमने बाय किया। कितने रुपए दे के बाय किया भाई बताओ, कितने रुपए दे के बाय किया? इसमें इंट्रिंसिक वैल्यू बताओ कितनी है। इंट्रिंसिक वैल्यू दोस्तों कितनी है? 500 से कितना गैप है दोनों के बीच में? 50 रुपए का गैप है। तो 50 रुपए तो हो गई आपकी इंट्रिंसिक वैल्यू, ठीक है, और 50 रुपए आपका होगा टाइम वैल्यू का। तो ये आपका रेट मिलेगा आपको 100 रुपए के आसपास। मतलब टाइम वैल्यू मैं यहाँ पे दोस्तों एक अंदाजा लगा रहा हूँ, टाइम वैल्यू आपको सेंसिबल के ऑप्शन चेन में दिख जाएगी। ये हर, हर डेट को अलग-अलग होती है, यानी कि जितनी एक्सपायरी नजदीक होगी उतनी ही टाइम वैल्यू भी आपको कम मिलेगी, लेकिन इंट्रिंसिक वैल्यू आपको सेम मिलेगी। यानी कि 19,500 से लेके जो आप स्ट्राइक प्राइस ले रहे हो उसके जो बीच का गैप है वो है इंट्रिंसिक वैल्यू, और जो एक्स्ट्रा बच गया वो है दोस्तों टाइम वैल्यू। आप सबका क्लियर हो गया।
यानी कि इंट्रिंसिक वैल्यू भी क्लियर हो गया, टाइम वैल्यू भी आपका क्लियर हो गया। अब दिक्कत कहां पे आती है दोस्तों, अब आइए सेटअप के ऊपर, ठीक है। दिक्कत कहां पे आती है, जब भी दोस्तों सब जो सबसे पहली गलती जो ट्रेडर करते हैं, सबसे पहली गलती हेजिंग करते हुए जो करते हैं, स्ट्रेटजी पे आ गए हैं भाई अब हम, ठीक है। तो जो सबसे पहली दोस्तों गलती जो ट्रेडर करते हैं वो करते हैं कि वो डेली हेजिंग करते हैं। क्या करते हैं, डेली हेजिंग करते हैं। और कब करते हैं, दूसरी सबसे बड़ी गलती दोस्तों क्या है, वो सुबह सुबह मॉर्निंग में हेजिंग करते हैं, सुबह सुबह या फिर 12 बजे या फिर 11 बजे इस टाइम के आसपास हेजिंग करते हैं कि एक साइड बड़ा मुंह आ जाएगा और हमको प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन आप दोस्तों हिस्ट्री निकाल के देख लीजिएगा, अगर मार्केट के 100 दिन के आप चार्ट को देखोगे तो आपको केवल 30 या 35 या ज़्यादा से ज़्यादा 40 दिन ही मार्केट आपको ट्रेंडिंग मिलेगी, बाकी 60-70 दिन मार्केट आपको क्या मिलेगी, साइडवेज मिलेगी। और साइडवेज मार्केट में जो थीटा है, जो टाइम वैल्यू, वो तो भाई डेली कम हो रहा है। तो आप क्या करते हो, अब मैं आपको एक एग्जांपल देके हेजिंग समझाता हूं, हेजिंग लोग करते कैसे हैं, हेजिंग का बताता हूं। उन्नीस निफ़्टी का ही मैं एग्जांपल लेता हूं। निफ़्टी 19,500 पे चल रही है, ठीक है, करंट मार्केट प्राइस है। अब लोग क्या करेंगे, मान लीजिए आज सोमवार है, सोमवार वाले दिन या फिर एक्सपायरी से एक दिन पहले बुधवार मान लीजिए, बुधवार का दिन है। अब लोग क्या करते हैं वो मैं बताता हूं। 19,600 का सीई बाय कर लेंगे, कितने रुपए देके, मान लीजिए 50 रुपए देके बाय किया, ठीक है। और यानी कि स्ट्राइक प्राइस दोस्तों कौन सी है, ये ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस है। आप जो ये 50 रुपए दे रहे हो ये केवल टाइम वैल्यू के दे रहे हो, ठीक है, किस चीज के दे रहे हो, टाइम वैल्यू के दे रहे हो। अब ऐसे ही पुट साइड का भी बाय कर लेते हैं। कई बार क्या करते हैं, 19,500 का पुट साइड बाय कर लेते हैं। जैसे कि 19,500 का उन्होंने क्या किया, पीई बाय किया, कितने पे बाय किया, 50 रुपए पे बाय किया। अब आप बात को समझिएगा दोस्तों, इनमें इन दोनों 50-50 रुपए के प्रीमियम में इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी है भाई, कितनी भी नहीं है, क्योंकि इंट्रिंसिक वैल्यू तो केवल इन द मनी की स्ट्राइक प्राइस में मिलती है। तो भाई ये 50 रुपए किस चीज के दिए आपने? सर ये तो केवल टाइम डीके के दिए। और कब दिए भाई ये आपने? सर ये दिए हमने बुधवार को, ठीक है, बुधवार को हमने क्या दिए, टाइम वैल्यू के 50-50 रुपए दे दिए। अब हो गया क्या दोस्तों, मार्केट क्या करेगी, एक बार उन्नीस हजार, उन्नीस हजार पाँच सौ से उन्नीस हजार छह सौ के पास जाएगी, उसके टाइम, उस टाइम आपका क्या हो जाएगा, ये प्रीमियम जो है ये 80 रुपए के आसपास पहुंच जाएगा। फिर वो क्या करेगी, वापस 19,500 के आसपास आ जाएगी, फिर आपका प्रीमियम वापस 50 या 48 रुपए रह जाएगा। शाम होते होते वो एक बार फिर से 19,500 के पास जाएगी, लेकिन ध्यान सुनिएगा, पहली बार जब ये 19,500 के पास गई थी तो आपका प्रीमियम 50 से बढ़ के 80 हो गया था। 2-3 घंटे के बाद जब ये 19,500 के आसपास जाएगी फिर 80 रुपए नहीं होगा आपका प्रीमियम, फिर आपका प्रीमियम होगा 70 रुपए, क्योंकि जो 2 घंटे का टाइम डीके गया भाई वो कहाँ गया, टाइम डीके वो खत्म हो गया ना, तो फिर अस्सी रुपए नहीं होगी। और इसी उलझन में दोस्तों वो शाम तक बैठे रहते हैं और शाम होते होते निफ़्टी क्या करती है, क्लोजिंग दे देती है वापस उन्नीस हज़ार पाँच सौ या दस पाँच पॉइंट ऊपर नीचे। लेकिन भाई जो शाम होते होते जो प्रीमियम, जो थीटा जो कटा है एक्सपायरी से एक दिन पहले का, मैं आपको थीटा बताता हूँ कितना कटता है। फिर निफ़्टी की एक्सपायरी है ना, हाँ परसों फिर निफ़्टी की एक्सपायरी, उसमें दिखाऊंगा मैं आपको एक दिन का एक्सपायरी से पहले थीटा कितना कटता है। तो थीटा जो कटा, ये जो आपका दोनों साइड का प्रीमियम है, शाम होते होते रह गया चालीस रुपए, चालीस उस साइड रह गया, चालीस उस साइड रह गया, क्योंकि दिन का जो दस रुपए का थीटा कटना था वो तो कट गया, तो चालीस चालीस रुपए होगा, दोनों साइड आपको लॉस हो गया। आप बैठे रहो यार मार्केट ऊपर जाएगी, मार्केट नीचे, यार मार्केट ने तो मूव भी किया था, मार्केट ऊपर भी गई थी, मार्केट नीचे भी गई थी, फिर भी मेरे को लॉस हो गया, ये क्या फंडा है? अब समझ में आया क्या फंडा था, वो थीटा कट गया आपको। इसका इलाज क्या है? एक बार इलाज बताने से पहले भाई पहली बात क्या आ गई, आप गलत समय पे ट्रेड कर रहे हो, गलत। दूसरी बात क्या है, आप गलत दिन ट्रेड कर रहे हो, गलत समय पे भी ट्रेड कर रहे हो, गलत दिन भी ट्रेड कर रहे हो। तीसरी सबसे जरूरी बात क्या है दोस्तों, आप गलत स्ट्राइक प्राइस चूज कर रहे हो, यानी कि ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस ले रहे हो, स्ट्राइक प्राइस भी आप गलत चूज कर रहे हो। तीसरी सबसे बड़ी गलत बात यह है। और मैं आपको फिर निफ़्टी कहता हूं क्योंकि फिर निफ़्टी की परसों एक्सपायरी है। अब आप समझिएगा बात को, फिर निफ़्टी के अंदर थीटा कितना कट रहा है ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस में। फिर निफ़्टी चल रही है, एक बार दिखा देता हूं आपको फिर निफ़्टी कितने पे चल रही है। फिर निफ़्टी चल रही है दोस्तों उन्नीस हज़ार आठ सौ ग्यारह पे, यानी कि उन्नीस हज़ार आठ सौ ग्यारह से जितनी भी ऊपर की स्ट्राइक प्राइस है वो सारी क्या है, ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस है, ठीक है। उनके अंदर क्या है, केवल थीटा है, प्रीमियम जो आप दोगे उसको केवल थीटा होगा। अब समझिएगा बात को, उन्नीस हज़ार आठ सौ पे फिर निफ़्टी चल रही है, उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास क्या हो गया, ओटीएम हो गया। अब ओटीएम का प्रीमियम कितना है, पैंतालीस रुपए है। एक दिन का कितना कट रहा है, छह रुपए कट रहा है, कट रहा है ना छह रुपए। और देखिए टाइम वैल्यू है केवल ये पैंतालीस के पैंतालीस रुपए टाइम वैल्यू है, यानी कि निफ्ट फिर निफ़्टी अगर उन्नीस हज़ार आठ सौ से उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास के बीच में भी घूमती रही तो भी परसों सोमवार मंगलवार को ये जीरो हो जाएगा। अब जो ये तीन दिन की छुट्टी आ गई, टाइम डिके गया भाई, ये सुबह मंगलवार को अगर निफ़्टी यहीं पे खुलती है ना फिर निफ़्टी, तो ये देखना पैंतालीस रुपए आपके कितने पे मिलेंगे। समझ रहे हो बात को? ये पैंतालीस रुपए आपके मेरे ख्याल से हो जाएंगे, बीस रुपए पे मिलेगा आपको ये, क्योंकि दिल्ली का जो थीटा कट रहा है और उस दिन तो ये थीटा बहुत ज्यादा कटेगा भाई। अब एक और एग्जांपल से समझिए, उन्नीस हज़ार आठ सौ क्या है भाई, उन्नीस हज़ार आठ सौ ग्यारह पे चल रही है, उन्नीस हज़ार आठ सौ ग्यारह पे चल रही है, तो उन्नीस हज़ार आठ सौ ग्यारह पे चल रही है तो उन्नीस हज़ार आठ सौ क्या हो गया, थोड़ी सी इन द मनी होगी, ज्यादा नहीं हुई, एट द मनी मान के चलिए। इसमें जो प्रीमियम है वो बहत्तर रुपये पिचानवे पैसे आपने दिया है। ये दो तीन दिन की छुट्टी थी दोस्तों, आपको इस वजह से दिखा रहा है, अगर मार्केट ऑन होती तो आपको और भी कम दिखाता ही है, क्योंकि ये परसों कम होगा, अभी तो मार्केट बंद है तो कम कैसे होगा। तो बहत्तर रुपये पिचानवे पैसे आपने दिए, उसमें से टाइम वैल्यू कितनी है बताओ, टाइम वैल्यू कितनी है, तेईस रुपए अट्ठारह पैसे, जो दिल्ली के सात रुपए आपके खा रही है भाई।
दिल्ली के सात रुपए आपके खा रही है। तो बाकी बचा क्या हो गया इसमें, इंट्रिंसिक वैल्यू हो गया। अब ऐसी बात नहीं है कि इंट्रिंसिक वैल्यू खत्म नहीं होता, वो भी खत्म होता जाता, वो भी खत्म, वो ऐसे खत्म नहीं होगा, वो मार्केट जैसे ही इन द मनी की स्ट्राइक प्राइस नीचे गिर के ओटीएम होगी वो तब खत्म होता है, वैसे खत्म नहीं होता है दोस्तों। वो बात को समझ रहे हो। अब जैसे मैं आपको निफ़्टी के चार्ट में दिखाता हूं, ये दो चीजें थीटा और इंट्रिंसिक वैल्यू आपको हेजिंग करते हुए सबसे ज्यादा ध्यान में रखनी है, ठीक है। मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कब हेजिंग करनी चाहिए, ठीक है। अब देखिएगा उन्नीस हजार छह सौ जो है कितने पे चल रही है निफ़्टी, एक बार मैं दिखा देता हूं आपको। निफ़्टी चल रही है भाई उन्नीस हज़ार छह सौ अड़तीस पे, और उन्नीस हज़ार छह सौ क्या होगी, इन द मनी हो गई। अब इन द मनी की स्ट्राइक प्राइस का रेट क्या है, एक सौ उन्नीस रुपए। इसमें से टाइम वैल्यू देखिए कितनी है भाई, बहत्तर रुपए। यानी कि <laughs> आप समझिए बात को, उन्नीस हज़ार छह सौ पर अगर निफ़्टी कल खुलती है, यानी कि एक्सपायरी बृहस्पतिवार को तक निफ़्टी उन्नीस हज़ार छह सौ के आसपास रही ना, तो बहत्तर रुपए तो वैसे ही कम हो जाएंगे भाई इसमें से। और दिल्ली के कितने रुपए कम हो रहे हैं, आज छह हो रहे हैं, यानी कि शुक्रवार को जब बंद हुई थी मार्केट छह रुपए कम हुए थे, उससे ज्यादा और आगे, उससे ज्यादा और आगे, सोमवार को यहाँ पे दस रुपए कम होना शुरू हो जाएंगे, बृहस्पतिवार आते आते ये सारे कम हो जाएंगे, मतलब जो टाइम वैल्यू बहत्तर रुपए इसमें से खत्म हो जाएंगे। अब एक सौ उन्नीस में से बहत्तर गए, कितने बच गए भाई, एक सौ उन्नीस में से बहत्तर गए, मैं आपको दिखा देता हूं। एक सौ उन्नीस घटा में बहत्तर कितने बच गए, सैंतालीस रुपए। सैंतालीस रुपए में से निफ़्टी कितने पे चल रही है, उन्नीस हजार छह सौ अड़तीस पे। तो अड़तीस रुपए क्या है इसमें, अड़तीस रुपए हैं दोस्तों इंट्रिंसिक वैल्यू, और बाकी क्या है वो है दोस्तों डेल्टा, जो कि आपको बाद में समझ में आएगा। इसका हेजिंग से कोई मतलब इतना खास होता नहीं है, हाँ होता है लेकिन जब आपके फेवर में मार्केट जाएगी तब होता है। उस ऑप्शन ग्रीक्स को मैं आपको ध्यान से समझाऊंगा। लेकिन जो ये बाकी के ऊपर का जो ये जो अगर आप छह सौ की स्ट्राइक प्राइस लोगे तो जो ये अड़तीस रुपए हैं आपके प्रीमियम में ऐड होंगे इंट्रिंसिक वैल्यू के, और जो बहत्तर रुपए हैं वो क्या ऐड होंगे टाइम वैल्यू के, क्योंकि एक्सपायरी दूर है ना, जितनी नजदीक आती जाएगी उतने सस्ते प्रीमियम मिलते जाएंगे। अब आते हैं दोस्तों स्ट्रेटजी के ऊपर। देखिए बात को समझिएगा, गलती क्या क्या करते हैं लोग। सबसे पहली गलती करते हैं दोस्तों, हेजिंग को गलत समय पे लेते हैं, गलत दिन लेते हैं, गलत स्ट्राइक प्राइस लेते हैं। ये तीन चीजें हो गई। लेनी कौन सी चाहिए भाई, आप थीटा के साथ हेजिंग क्यों कर रहे हो और आप हर रोज हेजिंग क्यों कर रहे हो? हेजिंग कब की जाती है वो लिखिए पेन कॉपी में, सेटअप क्या है वो लिखिए पेन कॉपी में। हेजिंग दोस्तों केवल एक्सपायरी वाले दिन करना चाहिए। देखिए आपको एक डिस्क्लेमर मैंने लिख के भी दिया है दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, मैं ऐसे कोई लिख के बताता हूं, मैं बोल के बता रहा हूं। इधर मैं कोई कॉल टिप्स नहीं दे रहा हूं, केवल एजुकेशन पर्पज के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं, केवल एजुकेशन पर्पज के लिए मैं आपको सिखा रहा हूं ताकि लोग बिना बात का लॉस करने से बच सकें, ठीक है। तो हेजिंग हमको कब करनी चाहिए दोस्तों, एक्सपायरी वाले दिन करनी चाहिए। और एक्सपायरी वाले दिन किस समय करनी चाहिए, दो बजे के बाद बाद करनी चाहिए।
अब इसका लॉजिक समझो क्या है। एक्सपायरी वाले और स्ट्राइक प्राइस कौन सी लेनी चाहिए दोस्तों, या तो थोड़ी सी इन द मनी आईटीएम या फिर एटीएम, ठीक है, या तो थोड़ी सी इन द मनी या फिर एटीएम जो चल रहा है प्राइस उसके आसपास। इसका दोस्तों अब लॉजिक समझिएगा मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि दोस्तों एक्सपायरी आते आते थीटा जो है, जो आपको लॉस करवाता है ऑप्शन हेजिंग में, वो खत्म हो जाएगा दो बजे तक। मतलब पहली बात तो सुबह सुबह तक आधे से ज्यादा तो वो खत्म हो जाएगा। फिर जैसे जैसे दो बजेंगे दोस्तों, दो बजे तक जितना भी उस प्रीमियम में थीटा है वो सारा खत्म हो जाएगा। उसमें क्या बचेगा? उसमें केवल इंट्रेंसिक वैल्यू बचेगी, जो भी आठ दस रुपए होगी वहीं, और वहीं आपको प्रीमियम मिलेगा दो बजे के आसपास या दो बजे या ढाई बजे के बाद। अब इसका फायदा क्या होगा दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा बात को, मैं लिख के बताता हूं आपको या फिर मैं आपको ऑप्शन चैन में ही दिखा देता हूं इसका फायदा क्या होगा। फिर निफ़्टी हम निकालते हैं, अब देखिएगा बात को। मान लीजिए फिर निफ़्टी कल परसों एक्सपायरी है, मंगलवार को एक्सपायरी है फिर निफ़्टी, फिर निफ़्टी उन्नीस हज़ार आठ सौ पे ही खुलती है, ठीक है। उन्नीस हज़ार आठ सौ पे खुलते ही इस बहत्तर रुपये में से जो टाइम वैल्यू है वो खत्म, ठीक है। और ये पैंतालीस रुपए आपके बीस पच्चीस रुपए मिलेंगे, बीस रुपए मिलेंगे भाई आपको एक्सपायरी वाले दिन, बीस रुपए, क्योंकि ज्यादा बाकी का टाइम, ये सारी टाइम वैल्यू है और ये शाम होते होते जीरो हो जाएगी। अब मानिए निफ़्टी मंगलवार के दिन फिर निफ़्टी, सॉरी मंगलवार के दिन फिर निफ़्टी उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास पे आ जाती है, लेकिन आती कब है? वो आती है दो बजे के आसपास, तो भी दोस्तों आपका प्रीमियम नहीं बढ़ेगा। ये जो प्रीमियम है आपका ये मिलेगा बड़ी मुश्किल से दस रुपए के आसपास। और वो दस रुपए क्या होंगे भाई बताओ एक बार कमेंट करके। वो दस रुपए होंगे केवल आईवी, क्योंकि आज का जो टाइम डीके था वो तो जा चुका है, खत्म हो चुका है। तो आप हेजिंग किसके साथ करोगे? आईवी के साथ करोगे। मेन पॉइंट है दोस्तों, लिख लीजिए पेन कॉपी में, हेजिंग कब करनी चाहिए? केवल एक्सपायरी वाले दिन। भाई फिर निफ़्टी की एक्सपायरी है तो एक्सपायरी वाले दिन कीजिए। आजकल तो हर रोज एक्सपायरी है, डेली एक्सपायरी है। बुधवार को बैंकनिफ़्टी के है, बृहस्पतिवार को फिन निफ़्टी के है, फिर सेंसेक्स की है, मंगलवार को फिन निफ़्टी के है और उससे आगे दिन मेरे ख्याल से मिड कैप की है, यानी कि डेली एक्सपायरी है। तो आपको ट्रेड कब करना है इसको? एक्सपायरी वाले दिन हेजिंग करना चाहिए। दूसरी चीज, दो बजे के बाद हेजिंग करना चाहिए। क्यों? क्योंकि सारा जो टाइम वैल्यू वो खत्म हो चुका होता है, बचता क्या है? इंट्रेंसिक वैल्यू। तीसरी चीज क्या है दोस्तों, केवल और केवल इंट्रेंसिक वैल्यू के साथ, आईवी के साथ हेजिंग कीजिए। बात समझ रहे हो? टाइम डीके के साथ हेजिंग करोगे तो मार खाओगे भाई। सेटअप क्या है? यही तो सेटअप है भाई, कितना सिंपल है। एक बार आईवी और थीटा आपने समझ लिया तो कितना सिंपल सेटअप है। अब मैं आपको लिख के बताता हूं, ठीक है, आपको आराम से लिख के समझ में आएगा। फिर हम थोड़ा सा चार्ट पढ़ेंगे भाई, थोड़ा सा पानी पी लेता हूं।
इसका मैं एग्जांपल भी दूंगा आपको, और अगर होगा तो अपने टेलीग्राम चैनल पे मैं दिखा देता हूँ। हाँ, डिलीट कर दिया था भाई, शायद हमने उसको पोस्ट को डिलीट कर दिया था। मैंने मैंने हेजिंग की स्टडी दी थी लास्ट जो एक्सपायरी थी फिन निफ़्टी की, और कैसे दी थी दोस्तों वो मैं आपको बताता हूँ। निफ-, फिन निफ़्टी फिन निफ़्टी चल रही थी दोस्तों 19,800 पे, ठीक है, करंट मार्केट प्राइस। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ नॉर्मल, थोड़ा बहुत जो लेवल है वो ऊपर नीचे हो सकता है। 19,800 पे चल रही थी। हमने क्या किया था, 19,750 का क्या किया था, सीई बाय किया था। कितने रुपए पे किया था, 50 रुपए पे किया था। और ये बात 2 बजे के बाद की है, 2 बजे के बाद की, मैं ऊपर लिख बाद में लिख दूंगा। और फिर दूसरी चीज हमने दोस्तों क्या की थी, 19,850 का हमने पुट बाय किया था। फायदा बताऊंगा इसका क्या है, वो भी हमने 50 रुपए में बाय किया। अब हुआ क्या दोस्तों, फिन निफ़्टी 2 बजे की बात है ये, ये कितने बजे की बात है, 2 बजे की, 2 पीएम। हुआ क्या, फिन निफ़्टी उस दिन सारा दिन साइडवेज थी, वो एक जोन के अंदर घूमती रही, लेकिन जो ये हमारा 50 रुपए था ये कम नहीं हुआ। हमने कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट कर दिया, साइडवेज हुई फिर भी, वरना हेजिंग में जब मार्केट साइडवेज होती है तो क्या होता है, लॉस होता है, दोनों साइड होता है। हमको क्यों नहीं हुआ भाई, ये बताओ हमको लॉस क्यों नहीं हुआ? सर हमको लॉस इसलिए नहीं हुआ क्योंकि हमने टाइम डीके यानी कि थीटा के साथ हेजिंग की ही नहीं, हमने आईवी के साथ हेजिंग की। किसके साथ हेजिंग की? आईवी के साथ हेजिंग किया भाई हमने, थीटा के साथ तो हमने हेजिंग किया ही नहीं। और आईवी क्या है, अब निफ-, फिन निफ़्टी अगर बढ़ के दोस्तों 19,900 हो जाती, बस एक मूव चाहिए दोस्तों आपको एक्सपायरी वाले दिन। आपने अगर 3 एक्सपायरी ट्रेड किया ना आईवी के साथ, 3 एक्सपायरी ट्रेड किया, 2 एक्सपायरी मार्केट साइडवेज होगी तो आपको एक एक दो दो रुपए का लॉस होगा ज्यादा से ज्यादा। अगर एक एक्सपायरी को, 2 एक्सपायरी साइडवेज रह गई फिर निफ़्टी, एक एक्सपायरी को अगर लास्ट टाइम 2 बजे के बाद, अमूमन आता है मुंह 2 बजे के बाद ही आता है क्योंकि सभी अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करते हैं, एक आध बार नहीं आता है, तो 2 बजे के बाद या 2:30 बजे के बाद आपको यह देखना है कि टाइम वैल्यू कितनी बची है। अगर 2 बजे के बाद कम बची है तो उस टाइम कीजिए, 2 बजे से पहले भी अगर टाइम वैल्यू कम बची है तो उसके बाद ट्रेड कीजिए। टाइम वैल्यू कहां पे देखनी है, सेंसेबल में देखनी है, फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों वो, ठीक है। तो अगर एक एक्सपायरी फिन निफ़्टी ने 100 रुपए का मूव दे दिया ना, यानी कि 19,800 से फटाक से अगर ये 19,900 चली गई, तो ये जो आपका कॉल साइड का प्रीमियम है बताओ कितना हो जाएगा, बताओ बताओ बताओ। 100 रुपए भागी है तो आपका प्रीमियम हो जाएगा 150 रुपए। अब इस 150 रुपए में दोस्तों क्या क्या है, केवल और केवल इंट्रिंसिक वैल्यू है। और ये जैसे ही मार्केट ऊपर भागते ना ब्लास्ट मारती, इसके साथ आपको डेल्टा भी मिलेगा।
इस और डेल्टा के साथ मिलके ये 160-70 तक पहुंच जाती है, आपकी जो स्ट्राइक प्राइस है 160-70 पहुंच जाए। इधर आपको लॉस कितना हुआ, पचास रुपए का, ये भी पूरा लॉस नहीं होगा, इसमें भी थोड़ा बहुत बच जाएगा, दो दस पांच रुपए। और इधर आपको कितना प्रॉफिट होगा, डेढ़ सौ रुपए चले गए, पचास रुपए इसमें से काट दिए, सौ पॉइंट का दोस्तों आपको क्लियर प्रॉफिट है। अब इसमें ध्यान देने योग्य दोस्तों बातें क्या हैं, इसमें ध्यान देने योग्य बातें दोस्तों, पेशेंस आपके अंदर होना चाहिए। डर तो आपका वैसे ही खत्म हो गया, क्यों खत्म हो गया, क्योंकि आप इंट्रिंसिक वैल्यू के साथ ट्रेड कर रहे हो। टाइम डीके के साथ ट्रेड करोगे तो दोनों साइड मार्केट साइडवेज रहेगी तो टाइम डीके तो खत्म होगा। टाइम डीके हम, हम टाइम डीके के साथ ट्रेड ही नहीं कर रहे हैं, हम तो इंट्रिंसिक वैल्यू के साथ ट्रेड करें, ये कम होगी ही नहीं। अगर निफ्टी, फिर निफ्टी 50 पॉइंट नीचे आएगी तो ये सौ रुपये हो जाएगी, और अगर 50 पॉइंट ऊपर गई तो ये सौ रुपये हो जाएगी। बात को समझ रहे हो, टाइम डीके है ही नहीं तो कम कहां से होगा। टाइम डीके तो एक दो रुपये है, एक दो रुपए तो देखिए होता है, वो तो लास्ट के बिल्कुल लास्ट एंड पॉइंट पे खत्म होता है। लेकिन इंट्रिंसिक वैल्यू का फायदा ये है कि डर तो रहा ही नहीं हमारे अंदर, डर तो बिल्कुल भी नहीं रहा, क्योंकि हम इंट्रिंसिक वैल्यू पे ट्रेड करें। निफ्ट, फिर निफ्टी जिधर भी जितने भी पॉइंट जाएगी हमारे इस प्रीमियम उतने ही पॉइंट ऐड हो जाएंगे, जितने पॉइंट फिर निफ्टी सरकेगी उतने ही पॉइंट हमारे प्रीमियम में ऐड होते जाएंगे, दूसरी साइड से वो प्रीमियम में कम हो जाएंगे। लेकिन एक बड़ा मूव चाहिए हमको सौ डेढ़ सौ पॉइंट का, हमको हमारा फंड डबल ट्रिपल करने के लिए। और कई बार तो दोस्तों दो बजे के बाद दो सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ पॉइंट के भी मूव आ जाते हैं, आपने देखा होगा तीन बजे के बाद तो भयंकर मूव आते हैं। तो बात समझने की क्या है दोस्तों, यहाँ पे क्लियर कट इन सभी बातों का कंक्लूजन क्या निकलता है। पहली चीज, आपके अंदर पेशेंस होना चाहिए। ये नहीं है कि फटाक से भागे फटाक, आप पहले डर नहीं रखना आपको अपने अंदर। मैं आपको एक बार फिर से ऑप्शन चेन दिखाता हूं। अब इधर देखिए, आपको ना यहां पे दिख जाएगा, यहां पे दिख जाएगा कि टाइम वैल्यू कितनी बची है, ठीक है। अब एक्सपायरी वाले दिन, एक्सपायरी वाले दिन अगर आप उन्नीस हजार आठ, ये मान लीजिए एक्सपायरी का दिन है, ठीक है, एक्सपायरी का दिन है, तो एक्सपायरी का दिन है आज 19,811 पे फिर निफ्टी चल रही है और 19,800 यानी कि एट द मनी या फिर थोड़ी सी इन द मनी की आपने मान लीजिए कॉल ले ली, ठीक है, और इसी की आपने क्या कर लिया, इसके ऊपर का थोड़ा सा यानी कि इन द मनी, थोड़ा सा इन द मनी आपने पुट ले लिया। अब दोनों कितने रुपए के आए, सत्तावन रुपए इस पे लिखा हुआ है, बहत्तर रुपए इस पे लिखा हुआ है, लेकिन ये क्या होंगे दोस्तों, दो बजे के बाद ये कम हो जाएंगे यानी कि खत्म हो जाएंगे। ये आपको मिलेंगे मुश्किल से बीस रुपए या फिर पच्चीस रुपए, और जो ये बीस पच्चीस रुपए मिलेंगे ना आपको, ये केवल टाइम वैल्यू मिलेगी, no sorry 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 ये इंट्रिंसिक वैल्यू मिलेगी, क्योंकि दो बजे, दो बजे तक आते आते जो टाइम वैल्यू है वो हो जाती है खत्म। तो आप यहां पर देख सकते हो और यहां पर देख सकते हो उस स्ट्राइक प्राइस पे दोस्तों आपको हेजिंग करनी है जिसमें से टाइम वैल्यू जा चुकी हो, केवल इंट्रिंसिक वैल्यू बची हो।
ये स्ट्रेटजी है दोस्तों, ये सेटअप है। अगर अच्छा लगे, समझ में आए, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। भाई देखिए गला <clears throat> और तरीके का हो गया, तो प्लीज़ भाई हौसला जरूर बढ़ाइएगा, वीडियो को शेयर करके, कमेंट करके हौसला जरूर बढ़ाइएगा अगर आपको कुछ सीखने को मिल रहा है। तो हेजिंग हमको कब करनी है? केवल इंट्रिंसिक वैल्यू के साथ करनी है, एक्सपायरी वाले दिन करनी है केवल, और किसी दिन नहीं करनी है, क्योंकि अगर बाकी के दिन हेजिंग करोगे तो जो टाइम वैल्यू है वो कम होगा और आपका प्रीमियम में से कम होगा वो, ठीक है। तो हेजिंग दो बजे के ढाई बजे के बाद कब करनी है? जब हमारी सारी की सारी टाइम वैल्यू जो है वो निचड़ चुकी हो, निचोड़ चुकी हो, केवल इंट्रिंसिक वैल्यू बची हो, ताकि एक कोई एक साइड बड़ा मूव आए और हमको इंट्रिंसिक वैल्यू ऐड हो जाए हमारे प्रीमियम में। जितना मूव आएगा, पाँच सौ रुपये अगर फिर निफ्टी बढ़ गई ना भाई, तो साढ़े पाँच सौ रुपये आपके प्रीमियम में ऐड हो जाएंगे। पाँच सौ रुपये इंट्रिंसिक वैल्यू के, बाकी डेल्टा के। बात समझ रहे हो? क्योंकि जितने पॉइंट मार्केट जाएगी उतनी इंट्रिंसिक वैल्यू आपके प्रीमियम में ऐड होती जाएगी। और कम क्यों हो, कम तो होगी नहीं भाई, कम क्यों नहीं होगी? क्योंकि थीटा तो है ही नहीं, थीटा तो जा चुका है। दो बज गए, तीन बजे तक थीटा बिल्कुल जीरो हो जाता है, दो बजे तक दस परसेंट पांच परसेंट रह जाता है, तो थीटा के साथ हम ट्रेड कर ही नहीं रहे हैं, तो डर किस बात का है? थीटा सारा निचोड़ चुका है। जो प्रीमियम हम दे रहे हैं वो थोड़ी सी इन the money की स्ट्राइक प्राइस का जो प्रीमियम हम दे रहे हैं वो थोड़ी सी इन the money की स्ट्राइक प्राइस का इंट्रिंसिक वैल्यू ही दे रहे हैं। दस रुपए बीस रुपए जो भी आप दे रहे हो वो केवल इंट्रिंसिक वैल्यू है। अब उन्नीस हजार आठ सौ ग्यारह, फिर निफ्टी उन्नीस हजार आठ सौ ग्यारह पे चल रही है। दो बजे के बाद या तीन बजे के आसपास उन्नीस हजार आठ सौ का जो स्ट्राइक प्राइस होगा दोस्तों, उसका जो प्रीमियम आपको मिलेगा वो तेरह रुपए मिलेगा, तेरह रुपए, तेरह या चौदह रुपए मिल जाएगा, मैक्सिमम पंद्रह रुपए मिलेगा। अब ये पंद्रह रुपए किस चीज के हैं? ग्यारह रुपए तो इंट्रिंसिक वैल्यू है, क्योंकि ग्यारह रुपए ऊपर चल रही है मार्केट, प्लस दो तीन रुपए किस चीज के हैं? डेल्टा या फिर थोड़ा सा टाइम डिके, एक या दो रुपए आपका किस चीज का है? टाइम डिके का है। बात को समझ रहे हो? ये इस तरीके से हेजिंग की जाती है। लोग धड़ाधड़ धड़ाधड़ डेली हेजिंग करते हैं, बिना बात के हेजिंग करते हैं डेली। तो क्या होगा भाई, थीटा दोगे आप ऑप्शन सेलर को, दोनों साइड आपको लॉस होगा, क्योंकि आपका थीटा जीरो हो जाता है। अरे थीटा के साथ हेजिंग मत कीजिए, इंट्रिंसिक वैल्यू के साथ हेजिंग कीजिए। और इंट्रिंसिक वैल्यू आपको केवल और केवल एक्सपायरी के दिन दो बजे के बाद ही मिलेगी। थीटा आपका खत्म केवल और केवल एक्सपायरी वाले दिन दो बजे के बाद ही खत्म होगा, अदरवाइज थीटा हर रोज खत्म होता है, लेकिन थोड़ा थोड़ा खत्म होता है, वरना थीटा भाई आपको चाट जाएगा। आज तक आपको दोस्तों दोनों साइड लॉस इसलिए होता है क्योंकि आप थीटा के साथ ट्रेड करते हो और थीटा हर रोज कम होता है। वीडियो दोस्तों कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। और ये सब चीजें मैं दोस्तों यहाँ पर बताता रहता हूँ। ये एक इंस्टाग्राम का चैनल अपना, सॉरी टेलीग्राम का, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे जो आपको स्टडी दिख रही है कोई कॉल टिप्स नहीं, पेपर ट्रेड करने के लिए मैं स्टडी देता हूँ ताकि नए लोग सीख सकें।
एक सेबी रजिस्टर्ड भी अपना ग्रुप है, उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ओरिजिनल चैनल का। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा दोस्तों, इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल हैं, प्लीज़ भाई उनको ज्वाइन मत कर लेना, लिंक से ही ज्वाइन करना। कॉल टिप्स लेने के लिए मत आना, सीखने को आपको यहाँ पे भरपूर मिलेगा। उनके सब्सक्राइबर, फ्रॉड लोगों के सब्सक्राइबर आपको हमसे दुगने तिगने चुगने दिख सकते हैं, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं, ठीक है। उनकी पहचान कैसे होगी, जैसे कि जो हमारी व्यू यहाँ पे पोस्ट डली हुई है, उनके ऊपर अड़तालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार जो ये व्यूज़ हैं, उनकी पोस्ट पर इतने व्यूज़ नहीं मिलेंगे क्योंकि उनके फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं। बात को समझ रहे हो? तो ओरिजिनल चैनल को ही ज्वाइन करें। ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई कॉल टिप्स का ग्रुप है। कोर्स के रिगार्डिंग भी जानकारी आपको इधर ही मिल जाएगी। और किस इंस्टाग्राम पे बहुत सारे लोग मेरा फोटो लोगो लगा के लोगों को मैसेज करें, मेरा बैकअप अकाउंट है, क्रिप्टो में इन्वेस्ट कीजिए, ये कीजिए। नहीं भाई, मैं किसी को मैसेज नहीं करता हूँ इंस्टाग्राम पे, ना व्हाट्सअप पे। प्लीज़ मेरे नाम से भाई किसी को एक पैसा ना दें। और सबसे ज़रूरी बात दोस्तों, ऑप्शन ट्रेडिंग डेली ना करें, ऑप्शन ट्रेडिंग डेली ना करें, कसम खा लीजिए भाई, ये एक सबसे बड़ा लीगल तरीका है लोगों को लूटने का। ये मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, कभी मैं ऑप्शन ट्रेडिंग को सपोर्ट नहीं करता हूँ। हाँ, ऐसी बात नहीं कि ऑप्शन ट्रेडिंग में प्रॉफिट नहीं होता, लेकिन सही समय में आपकी रडार में आने के बाद काम करें, चाहे क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ बेशक जाए, लेकिन रडार में आने के बाद काम करें। और रडार में डेली आएगी नहीं, रडार में डेली आएगी नहीं, हफ्ते में दो दिन तीन दिन रडार में आएगी बस आपके। बात को समझ रहे हो? डेली ऑप्शन ट्रेडिंग ना करें, हेजिंग डेली ना करें, हेजिंग केवल उसी इंडेक्स में करें जिस इंडेक्स की उस दिन एक्सपायरी हो, जिसमें वॉल्यूम अच्छी हो, लिक्विडिटी अच्छी हो, और दो बजे के बाद हेजिंग करें। स्ट्राइक प्राइस कौन सी लेनी है? स्ट्राइक प्राइस लेनी है दोस्तों थोड़ी सी इन द मनी, थोड़ी सी इन the money, पचास पॉइंट इन the money हो गई, बैंकनिफ़्टी की सौ पॉइंट इन द मनी हो गई। और हेजिंग लास्ट टाइम पे करनी है, बिल्कुल पेशेंस रखना है तीन बज के पंद्रह मिनट तक। अगर आपको टारगेट नहीं मिलता, टारगेट कितना रखना है, एक साइड कम से कम फंड डबल हो जाए। बात समझ रहे हो? पचास पचास रुपए में आपने कॉल पुट बाय किया, एक साइड एक सौ तीस, एक सौ बीस कॉल से एक साइड कोई इतना प्रीमियम हो जाए, मतलब जो आपने एक साइड आप पचास रुपए खो रहे हो तो दूसरी साइड आपको कम से कम डबल ट्रिपल तो उसका मिलना चाहिए। और ये आपको हो सकता है तीन बज के बीस मिनट पे मिले, कम तो होगा नहीं भाई, लॉस तो होगा नहीं। लॉस क्यों नहीं होगा बताओ? क्योंकि हम थीटा के साथ ट्रेड ही नहीं करें, हम तो इंट्रिंसिक वैल्यू के साथ ट्रेड करें तो लॉस कहां से होगा, है कि नहीं? तो ज्यादा से ज्यादा दस पॉइंट का पांच पॉइंट का हो जाएगा, वो भी लास्ट तक। लेकिन अगर आपको दो एक्सपायरी लॉस हो गया तो तीसरी एक्सपायरी आपको बड़ा मूव भी मिल सकता है, इससे आप बड़े मूव को कैप्चर कर सकते हो। तीसरी बात, पछतावा नहीं करना है भाई। अगर एक दिन आप चूक गए बड़े मुंह को, या फिर बारह बजे से पहले मुंह आ गया, बहुत बड़ा मुंह आ गया बारह बजे से पहले, फिर साइडवेज हो गई, तो चूकना मतलब पछतावा नहीं करना है यार। हेजिंग करनी थी दोपहर पहले करनी थी, नहीं करनी थी भाई, नहीं करनी थी। हर रोज मार्केट खुलेगी, हर रोज एक्सपायरी है, पछतावा नहीं करना है, क्योंकि फंसोगे, साइकोलॉजी खराब होगी पछतावा करोगे तो।
ठीक है। हाँ, अगर आप दोस्तों मुझे कुछ देना चाहते हो, गुरु दक्षिणा देना चाहते हो भाई, मेरे लिंक से आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। कोर्स में भी एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंजल ब्रोकिंग का लिंक डाल दूंगा। अच्छी कंपनी है, शेयर मार्केट में लिस्टेड कंपनी है, बहुत अच्छा फुल टाइम सर्विस ब्रोकर है, बहुत कम ब्रोकरेज है, अच्छी कंपनी है। मतलब कमेंट में पिन कर दूंगा, तो इससे मैं अपनी गुरु दक्षिणा समझूंगा और आपको आने वाले समय में कुछ ना कुछ बेनिफिट दोस्तों मैं जरूर देने वाला हूँ। उसके लिए जो मेरे लिंक से अकाउंट ओपन करें, मुझे यूजर आईडी भेज देना भाई, मेरी हेल्प होती है यार, इससे मुझे मोटिवेट करता है। और कमेंट करके भाई वीडियो के जरूर बताना नीचे आपको कैसी लगी ये वीडियो, आंखें खुली या नहीं खुली, समझ में आया दोस्तों कितनी छोटी सी गलती कर रहे थे भाई, थीटा के साथ हेजिंग कर रहे थे। थीटा के साथ हेजिंग क्यों कर रहे हो? जब थीटा खत्म हो जाए, जला जाए, तब इंट्रिंसिक वैल्यू के साथ हेजिंग कीजिए, लॉस होने के चांस बहुत कम हो जाते हैं। ठीक है, अब बात आती है दोस्तों चार्ट की। मैं फिर निफ़्टी का ही चार्ट निकाल देता हूं आपके सामने। अब देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा बात को, चार्ट पे हमको क्या देखना है। चार्ट पे दोस्तों हमको एक तो डेली एनालिसिस की वीडियो देखिए, मैं डेली एनालिसिस की वीडियो डालता हूं यूट्यूब पे, आप उनको देखिए क्योंकि उन पे मैं लेवल बताता हूं, बाइंग एरिया कहाँ है। जैसे कि मैंने निफ़्टी में बताया था, निफ़्टी में देख लीजिए, बिल्कुल हमारे बाइंग लेवल इस सेलिंग एरिया को रेस्पेक्ट करके मार्केट गिरती है। ठीक है, तो मान लीजिए आप निफ़्टी में हेजिंग कर रहे हो और दो बजे के आसपास निफ़्टी चार्ट में क्या देखना, सिंपल वो बता रहा हूँ, ये सपोर्ट है, सपोर्ट के आसपास पिछले एक डेढ़ घंटे से मार्केट टाइम स्पेंड करिए, ब्रेकआउट आ रहा है, तो आप पुट साइड की हेजिंग जो करोगे उसमें पुट साइड एक दो लोट ज्यादा कर सकते हो, या फिर ब्रेकआउट आ रहा है तो कॉल साइड आप एक दो लोट ज्यादा कर सकते हो। लेना पुट भी है लेकिन कॉल साइड आप एक दो लोट ज्यादा कर सकते हो ताकि आपको प्रॉफिट थोड़ा सा ज्यादा मिल जाए अगर आपके फेवर में मार्केट जाती है तो। बात को समझ रहे हो? ये केवल तभी करना है जब मार्केट में आपको पैटर्न समझ में आए, या फिर इस तरीके का कोई स्विंग बना के दो बजे के आसपास या तीन बजे के आसपास इस स्विंग को ब्रेकआउट कर रही हो तब करना है, या बाइंग एरिया में ही आप डेली एनालिसिस की वीडियो देखोगे तब आ जाएगा समझ में, वरना आप कमेंट करके बताओगे तो मैं पूरी ऑप्शन ग्रीक्स पे वीडियो ले आऊंगा, चार्ट के ऊपर इस स्ट्रेटेजी को चार्ट के साथ कैसे उपयोग करें उसके ऊपर वीडियो लेके आ जाऊंगा, क्योंकि मैं अब धीरे धीरे नया ऑफिस का सेटअप कर रहा हूँ तो धीरे धीरे मैं सब आपके लिए नई नई वीडियो लेके आने वाला हूँ, चिंता मत कीजिए। लेकिन ये वीडियो कैसा लगा, समझ में आया, अच्छा लगा तो जरूर बताइएगा, अपने दोस्तों के साथ दोस्तों शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जरूरतमंद लोगों तक वीडियो पहुंच जाए और ऑप्शन खासकर हेजिंग में बिना बात के लोग लॉस ना करें, बच जाएं लोग ज्यादा से ज्यादा। तो वीडियो दोस्तों शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों के साथ, एक कमेंट जरूर कीजिए जाए, कीजिए, करके जाइएगा ताकि मेरा भाई हौसला बढ़ सके और मैं आपके लिए ये प्रेरित करता है मुझे नई नई वीडियो, नई नई स्ट्रेटजी की वीडियो लेकर आने में। ठीक है, और कुछ आपका डाउट है, कुछ कंफ्यूजन रह गया है जो मेरे से चूक गया हो भाई, क्योंकि काफ़ी देर से बोल रहा हूं तो हो सकता है भाई चूक हो गई हो किसी पॉइंट में, तो कमेंट कर देना, हो सकता है मैं उसकी शॉर्ट वीडियो बना के या नेक्स्ट उसका जवाब दे सकूं नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तो वीडियो हाँ, चैनल को भी भाई सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो के नीचे जो लाल रंग का बटन है उसको दबा के घंटी के निशान को जरूर दबाना, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। मुझे तो नहीं लगता कोई पॉइंट रहा है भाई, फिर भी अगर कोई रहा हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं उसके ऊपर शॉर्ट्स वीडियो या फिर नई अगली वीडियो बनाऊंगा, जो अगला पार्ट अगर आप बोला, बोलोगे तो इसका बना दूंगा। और एक पार्ट और बन सकता है दोस्तों इसका, हो सकता है एक्सपायरी वाले दिन मैं ये पार्ट बना दूं उसका, ताकि और अच्छे से क्लियर समझ में आ जाए। लेकिन वो कब बनेगा, जब आप कमेंट करके बोलोगे तभी बनेगा भाई, ठीक है। तो आज का वीडियो दोस्तों यहीं तक था। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद। ये सभी पॉइंट दोस्तों आपने लिखे होंगे, कब करनी चाहिए, कितना टारगेट, कितना स्टॉप। हाँ, स्टॉप लॉस भूल गया वैसे, स्टॉप लॉस आपको दोस्तों भाई स्टॉप लॉस इसमें वैसे तो लगेगा नहीं, फिर भी ज़्यादा से ज़्यादा दस पॉइंट दोनों साइड का दस दस पॉइंट अगर कम हो जाए या पंद्रह पंद्रह रिस्क एपेटाइट के हिसाब से कम हो जाए तो ही एग्जिट करे। वैसे होगा नहीं क्योंकि इंट्रिंसिक वैल्यू पे हम काम कर रहे हैं, थोड़ा बहुत दो तीन पॉइंट का मुश्किल से होगा। अगर कहीं विक्स ही खराब है तो ही हो सकता है, लेकिन उसके लिए एक अलग से वीडियो बन सकते हैं दोस्तों, अगर आप बोलोगे तो मैं बना दूंगा। दूसरा पार्ट इसका कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। आज का वीडियो दोस्तों ये तक था, काफ़ी थक गया हूँ बोलते बोलते, पानी भी नहीं पिया है, तो अपने भाई को सपोर्ट जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये चीज़ें मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखा रहा हूँ, कोई आपको पैसे देकर भी ये नई चीज़ें नहीं सिखाएगा। बैक टेस्ट की हुई दोस्तों स्टडी है। जय माता दी जरूर लिखे कमेंट में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।